आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ private vpn एप्लीकेशन को आप अपने फ़ोन में कैसे यूज़ करेंगे। तो गाइस अगर आप भी जानना चाहते हो private vpn एप्लीकेशन क्या है और उस एप्लीकेशन को हम अपने फ़ोन में कैसे यूज़ करें तो फिर इस वीडियो को देखते रहिए। तो गाइस सबसे पहले इसके लिए करना क्या होगा, प्ले स्टोर के अंदर आना है, private vpn एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में डाउनलोड कर लेना है। इसके बाद अगर इसके रिव्यूज़ रेटेड वगैरह देखना चाहते हो और भी इसकी जानकारी चाहिए तो यहाँ पर अबाउट this app का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करके इसकी पूरी जानकारी आप जो है ले सकते हैं। इसके अलावा गाइस आप देखेंगे 4.2 उसको स्टार मिला हुआ, 7000 के रिव्यूज़ है, रेटेड देख सकते हो 3 प्लस रेटेड है एंड गाइस 1 मिलियन प्लस इसकी जो डाउनलोडिंग है। अब गाइस कैसे एप्लीकेशन को यूज़ करना चलिए मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले तो हम अपने फ़ोन में एप्लीकेशन को ओपन करेंगे और गाइस उसके बाद यहाँ पर एग्री एंड कंटिन्यू वाला जो ऑप्शन है नीचे की साइड में हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे, ठीक है। तो इसके ऊपर हम जैसे ही क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पर थोड़ा सा लोडिंग लेगा। उसके बाद यहाँ पर आपको लैंग्वेज चूज़ करनी है, उसके बाद टिक वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना होगा। उसके बाद देखते हो इस तरह का जो इंटरफेस है वो आपके सामने आ जाएगा। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको करना क्या होगा, ये जो सर्वर है इसके ऊपर आप क्लिक करके अपना सर्वर चूज़ कर लीजिए। जो भी सर्वर आपको कनेक्ट करना वो यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर हम कोई भी एक सर्वर को चूज़ करेंगे, उसके ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर ओके वाला ऑप्शन आ जाएगा, अलाउ वाला, तो इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे और उसके बाद यहाँ पर कनेक्टिंग जो है स्टार्ट हो जाएगी। और गाइस कुछ ही सेकंड के अंदर जो भी सर्वर हम सेलेक्ट करते हैं सक्सेसफुली हमारे फ़ोन के अंदर जो है कनेक्ट हो जाता है। तो गाइस देख सकते हो सक्सेसफुली हमारे फ़ोन के अंदर जो सर्वर हमने सेलेक्ट किया था वो सक्सेसफुली कनेक्ट हो चुका है। डाउनलोडिंग अपलोडिंग स्पीड भी आ रही है, सब कुछ देखने को मिल रहा है, ठीक है। अब गाइस यहाँ पर इसकी सेटिंग्स देखनी है तो थ्री लाइन पे क्लिक करके इसकी पूरी सेटिंग यहाँ पर हम जो है देख पाएंगे। इसके अलावा इसका प्रीमियम लेना तो यहाँ से आप इसका प्रीमियम भी आप जो है ले सकते हैं, ठीक है। तो इसे डिस्कनेक्ट करना है तो कैसे करेंगे, यहाँ पर देखते हो डिस्कनेक्ट वाला भी ऑप्शन मिल जाता है। इसके ऊपर आप जैसे ही क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पर तीन सेकंड के अंदर यहाँ पर ये जो है डिस्कनेक्ट का ऑप्शन मिलेगा। इसके ऊपर क्लिक करते ही सक्सेसफुली आपके फ़ोन से ये जो सर्वर डिस्कनेक्ट हो जाएगा। तो इस तरह से गाइज आप अपने फ़ोन में private vpn एप्लीकेशन को यूज़ कर सकते हैं।